नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है श्याम कुमार और स्वागत है आपका इस गूगल शीट सेशन में, जहां पे हम सीख रहे हैं Google sheets को। आज के सेशन के टॉपिक है किस तरीके से आप LEN फंक्शन और TRIM फंक्शन को यूज़ कर सकते हैं और इसके क्या यूसेज है वो भी हम समझेंगे। पहले समझते हैं इसके यूसेज को, क्यों हम LEN फंक्शन या TRIM फंक्शन को यूज़ करेंगे। आपने बहुत बार देखा होगा आपके जो डेटा सेट होता है उसमें बहुत बार स्पेस होता है या कुछ और दिक्कत होती है। स्पेस मतलब कि एक्स्ट्रा स्पेसेस होते हैं, जैसे कि श्याम कुमार लिखा है, श्याम कुमार के बाद में स्पेस हो सकता है, हो सकता है श्याम से पहले स्पेस हो या दोनों के बीच में चार पांच स्पेस हो, ठीक है। तो उन सबको कैसे आपको TRIM करना है ताकि प्रॉपर आपको डेटा मिल सके। ये प्रॉब्लम करता है जब आप कोई लुकअप फंक्शन यूज कर रहे होते हैं, एक डेटा सेट से दूसरे डेटा सेट में कोई चीज़ें फाइंड करते हैं, ठीक है। अगर आपके पास कुछ नाम है, उस नाम के बेसिस पे कुछ और डेटा आप लेके आना चाह रहे हैं, लेकिन दोनों मैच नहीं कर रहा है, बार बार एरर आपको मिल रहा है वहाँ पे वी लुकअप के साथ या फिर एच लुकअप के साथ या फिर एक्स लुकअप के साथ, तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है उन डेटा सेट के किसी एक में। अगर नाम दोनों सेम दिख रहे हैं लेकिन है नहीं, ठीक है, तो उसके लिए हमें यूज़ करना होता है TRIM. अब उसको चेक कैसे करना है कि स्पेस है या नहीं है, तो LEN फंक्शन आपको हेल्प करेगा, वो लेंथ बताएगा आपको उस टेक्स्ट के अंदर कितना टोटल लेंथ है उसका। जैसे कि हम एग्जांपल लेते हैं, अगर गूगल लिखा मैंने कहीं पे, गूगल के अंदर कितने टोटल कैरेक्टर होने चाहिए, कितने टोटल उसका जो लेंथ है कितना होना चाहिए, सिक्स का। अगर मैंने वहाँ पे कुछ स्पेस डाल दिया तो वो ज़्यादा होगा, ठीक है। तो दोनों को हम पहले मैच कर लेंगे, उसके बाद ही हम देखेंगे कि ठीक है दोनों अगर लेंथ प्रॉपर है, अगर प्रॉब्लम आ रही है इसका मतलब है कि डेटा में ही कुछ गड़बड़ है या स्पेलिंग में कुछ और गड़बड़ है, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं अपने डेटा सेट के अंदर जाके, इसके लिए हमें चलना है अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। सबसे पहले चलते हैं इस कंप्यूटर स्क्रीन पे जहाँ पे हम बात कर रहे हैं LEN और TRIM की, ठीक है। तो दो टेबल है मेरे पास छोटे से, ठीक है। एक है मेरे पास LEN के लिए, दूसरा है TRIM के लिए। यहाँ पे समझते हैं क्या फार्मूला हम यूज़ कर सकते हैं। गूगल टोटल कितने हैं, सिक्स, टोटल सिक्स कैरेक्टर में है और Google Docs टोटल इलेवन में है, ठीक है, इतने में होना चाहिए। अब फार्मूला क्या यूज़ करना है जिससे कि मुझे ये रिजल्ट मिले, इसके लिए हमें यूज़ करना है LEN फंक्शन। इसके सिंटेक्स को समझ लेते हैं। सिंटेक्स हमारा कहता है कि LEN यूज करना है और साथ में टेक्स्ट को, ठीक है, जो आपको सेल सेलेक्ट करना है उसका। तो यहाँ पे हम यूज करते हैं LEN और यहाँ पे है गूगल, मैं गूगल को सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। क्लोज करेंगे तो यहाँ पे सिक्स है। अगर मैं इसके बीच में कुछ स्पेस दे दूँ, ठीक है, या Google Docs लिख दूँ तो कितना हो गया, ग्यारह हो गया। ऐसे हम इसको नीचे ट्रैक करते हैं और देखते हैं यहाँ पे ग्यारह ग्यारह दोनों में आ रहा है। मैं इसमें हटा देता हूँ, सिर्फ लिखता हूँ गूगल डी, ठीक है, तो कितना हो गया, एट हो गया। इसका मतलब है कि जितने आप इसमें ऐड करते रहेंगे स्पेस भी काउंट होता है। अगर स्पेस आपने यहाँ पर रखा है तो भी काउंट होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप LEN देख सकते हैं उसका।
कैरेक्टर का लेंथ कितना है उस पर्टिकुलर सेल के अंदर, ठीक है। लेंथ समझ आ गया, दोबारा प्रैक्टिस कर लीजिए। लेंथ को समझने के लिए सिर्फ इतना है कि आपको टेक्स्ट जो लिखा है उसके अंदर कितने लेंथ आपका है, जो कैरेक्टर का लेंथ है कितना है, इंक्लूडिंग स्पेस या कोई भी स्पेशल कैरेक्टर आपने यूज़ करा है उन सबको कैलकुलेट करेगा, वो सबको काउंट करेगा, ठीक है। और TRIM का क्या मतलब है, अगर आपने यहाँ पे कुछ स्पेस रखा है जैसे कि गूगल है, ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे लेन करके कितने यहाँ पे लेन करते हैं इसको, ठीक है, और सेलेक्ट करते हैं अपने ई कॉलम को, ए फोर्टीन को, ठीक है, दस दिखा रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। इसको चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, या तो इज इक्वल टू गूगल और ये गूगल दोनों को हम कंपेयर कर लेते हैं, तो ये दिखा रहा है फॉल्स, मतलब दोनों में कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। जब दिख दोनों सेम रहा है लेकिन कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, तो इसका मतलब है टेन यहाँ पे दिखा रहा है और यहाँ पे सेवन दिखा रहा है, ठीक है। मैं यहाँ के स्पेस हटा लेता हूँ तो टोटल सिक्स हो जाता है। अब मुझे इसको स्पेस को हटाने के लिए क्या करना होगा, स्पेस हटाने के लिए या तो आप एक एक करके मैनुअली कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे है, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे दिख रहा है स्पेस, इससे पहले भी स्पेस है, कई स्पेस है, तो इन सबको TRIM करना है मुझे, ठीक है, हटाना है उन सबको जितने एक्स्ट्रा वाइट स्पेसेस हैं। मैनुअली करते रहे तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो इसके लिए आपको यूज़ करना है फंक्शन जिसका नाम है TRIM फंक्शन, या फिर आप चाहते हैं TRIM को एक बारे में यूज़ करें अगर वो डायनेमिक नहीं है तो इस तरीके से कर सकते हैं। सेलेक्ट करें उनको डेटा सेट को और डेटा मेन्यू पे जाएँ, उसके बाद है आपका यहाँ पे TRIM का ऑप्शन, डेटा क्लीनअप जो हमने समझा था इससे पहले, वहाँ पे है डेटा क्लीनअप, नीचे में है TRIM वाइट स्पेस। इसको जैसे आप करूँगा मैं trim the white spaces from two selected cells, यहाँ पे दिख रहा है, और ये एग्जैक्ट हो गया टू, यहाँ पे ट्रू भी आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप TRIM कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका डेटा डायनेमिक है तो कैसे करेंगे, ठीक है। डायनेमिक मतलब कि बार बार एक्सपेंड हुए जा रहा है डेटा, एक के बाद एक नीचे आया जा रहा है, लेकिन कुछ ना कुछ उसमें प्रॉब्लम्स हैं। तो अब हर बारी जाके TRIM नहीं कर सकते, हर बारी आके उस पर्टिकुलर कॉलम में जाके सेलेक्ट करके वो नहीं कर सकते, ठीक है, वो प्रॉब्लमेटिक हो जाएगी। तो इसके लिए हमें यूज़ करना है एक फंक्शन जिसका नाम है TRIM, ठीक है। मैं वापस इसको अंडू करता हूँ और देखते हैं TRIM करने के बाद क्या होगा। TRIM करते हैं, TRIM फंक्शन यूज़ करने का जो सिंटेक्स है, सिंपल आपको TRIM यूज़ करना है और उस सेल को सेलेक्ट कर लेना है या फिर उस टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेना है या लिख लेना है और एंटर करना है, ठीक है। अब आप देखो गूगल यहाँ पे लिख के आ रहा प्रॉपर, ठीक है, इसमें पंद्रह दिखा रहा है जबकि होना ग्यारह चाहिए। अब मैं इसको LEN यूज करता हूँ यहाँ पे, ठीक है, इसको सेलेक्ट करके तो कितना दिखा रहा है, छः और ग्यारह एग्जैक्ट जो यहाँ पे है। अब इसको हम चेक कर सकते हैं कि सही है कि नहीं है। गूगल इज इक्वल टू ये वाला गूगल, ठीक है, तो क्या हुआ, ट्रू दिखा रहा है क्योंकि दोनों मैच कर रहे हैं, इसका दोनों का लेंथ सेम है, टेक्स्ट सेम है, ठीक है। अगर आपने यहाँ पे चेंज कर दिया कुछ, जी की जगह एच कर दिया, तो दोनों के लेंथ बिल्कुल सेम है, लेकिन स्पेलिंग में गड़बड़ है, इसलिए यहाँ पे फॉल्स दिखा रहा है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी लेंथ यूज़ कर रहे हैं, TRIM यूज़ कर रहे हैं, तो दोनों प्रॉपर होना चाहिए, एग्जैक्ट मैच होना चाहिए, तभी आपका जो फॉर्मूला है आगे काम करने वाला है, ठीक है। तो ये बहुत बेसिक फंक्शंस हैं जो आपको पता होना चाहिए, नहीं तो आपका जो आगे का काम है वो प्रॉब्लम करेगा, वहीं पे फंस जाएंगे आप, ठीक है। फिर आप गूगल करेंगे, गूगल करके फिर से ढूंढ करेंगे क्या करना चाहिए इस पर। तो समझ आ गया LEN और TRIM. LEN यूज़ करते हैं हम किसके लिए, कैरेक्टर का लेंथ जानने के लिए। TRIM यूज़ करते हैं वाइट स्पेसेस को रिमूव करने के लिए, ठीक है। तो इसका यही मकसद है। उम्मीद करता हूँ ये वाले सेशन आपको यूज़फुल लगा होगा। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।